नमस्कार दोस्तों आज दोस्तों एक discussion करने बाला topic लेकर आया हूँ दोस्तों कैसे MSC और MCA का entrance अब कैसे qualify करेंगे दोस्तों यह बहुत ही important है जो लोग MCA और MSC का preparation कर रहे हैं देखिए दोस्तों आज का जो time है उसमें hard work से ज़्यादा smart work का important है दोस्तों क्योंकि hard work आप करने से भी अच्छा university या college में entrance में qualify करना बहुत ही difficult है दोस्तों इसलिए आज का जो time है दोस्तों smart work का time है चलिए दोस्तों आज जो यह topic है दोस्तों इसमें हम समझेंगे कुछ tips के बारे में अगर वो tips हम follow करेंगे तो easily हम qualify कर पाएंगे entrance exam में उसके बाद हम और भी देखेंगे दोस्तों कौन सा type में कौन सा mode में exam आएगा कितना cover up करना पड़ेगा syllabus को कौन सा topic छोड़ना है कौन सा topic अच्छा तर से पढ़ना है हर एक चीज को हम इधर इस वीडियो में cover up करेंगे दोस्तों चलिए सुर्वाज करते हैं दोस्तों दोस्तों पहले special tips देखिए दोस्तों understand the pattern and mode of exam आपका जो pattern exam का जैसे आपका objective type या MCQ type में आएगा जो question का pattern है वो आपको पहले जानना पड़ेगा देखिए दोस्तों यह जो exam होता है दोस्तों different university का pattern different रहता है तो आप जो जो university में आप form fill up करेंगे उसका university का जो भी question आया था उसका pattern आपको देखना पड़ेगा देखिए दोस्तों next step plan your schedule how you are going to finish the syllabus उसके बात दोस्तों देखिए जो भी syllabus है MCA का और MSC का जो भी syllabus हो आपको finish करना पड़ेगा आपको cover up करना पड़ेगा syllabus आप जरूर देखिए दोस्तो जो भी university में आप form fill up कर रहे हैं next दोस्तों देखिए prepare your BSC topic very well as they are basic and fundamental and must be clear beforehand दोस्तों exam entrance exam देने का पहले आपका जो भी BSC topic है उसका जो भी fundamental चीज है हर एक चीज का fundamental जरूर देखिए दोस्तों हर एक topic को fundamental से cover कीजिए दोस्तों next practice as much as possible some previous year paper देखिए दोस्तों previous year का question paper है वो बहुत ही important है एक दोटों जरूर करके जाए दोस्तों next है keep focus on your strength and try to avoid negative marking यह बहुत important है दोस्तों आपका जो भी strength है आप जो जो topic में बहुत अच्छे है उस topic को पहले कभारब कीजिए क्योंकि time बहुत limited होता है दोस्तों तो इसलिए आपका जो भी आपका जो topic आपका strength है उसको पहले कभारब कीजिए बाद में next topic देखिए दोस्तों और negative marking इसका मतलब है दोस्तों जो लगता है आपका question आप answer नहीं जानते हैं लगभक नहीं जानते हैं तो उसको छोड़ दीजिए दोस्तों next है atom mock test mock test online में बहुत सारा provide किया जा र of examination generally June में होता है दोस्तों mode of exam online में होता है generally language of question paper English में आता है दोस्तों duration generally MSC के लिए two hour का होता है तो one hour या तो 130 hour का होता है MSC के लिए 90 minutes लगता है दोस्तों देखे number of question hundred question रहता है लगबक और जो mode होता है दोस्तों mcq का mode होता है maximum marking scheme generally MSC के लिए हर एक correct answer के लिए two two four mark रहता है और negative marking one mark रहता है और mca के लिए two mark each question अगर correct करेंगे तो दो mark मिलेगा आपको और negative mark 0.5 तो दोस्तों यह था आपका जो कैसे आएगा दोस्तों और एक चीज यहां पर मैं बोलना चाहूंगा आप कैसे cover up करेंगे देखे दोस्तों जो important topic मतलब जो जो वेटेज वाला रहता है आप इनवर्सिटी का जो syllabus है जो जो इनवर्सिटी में आप दे रहे हैं mca और msc का उसमें syllabus आएगा दोस्तों syllabus को download कीजिए उसके बाद उसमें देखी एक जो गौस्तेन पेपर उससे उस topic में जो जो syllabus में हार एक topic में कौन सा-कौन सा topic में जादा मार्क आया है तो जादा मार्क जिस-चिस topic में आया है दोस्तों वह सो पहले कभर अप कीजिए उसके बाद नेख topic को देखे दोस्तो और एक दोस्तो लगभक अगर 100 question आएगा तो उससे 60 question आब अगर अच्छा तरह से write कर देते हैं उसके मतलब है आप जरूर click करेंगे दोस्तो 60 से 65 question अगर आप item कर पाते हैं सही से मतलब वो question right हाना पड़ेगा उसका जो answer है अगर वो कर पाते हैं दोस्तो 100% आप top level का जो भी university आप qualify करेंगे दोस्तो इसके बाद दोस्तो MSC का यह syllabus है आप देख लिजी MSC computer science का यह syllabus है दोस्तो यह देख लिजी दोस्तो यह प्रूरा details से आपका syllabus दिया गया है दोस्तो और total है दोस्तो MSC का और Mca का दोस्तो यह computer चाठ टो पार्ट रहता Mca का दोस्तो computer awareness एक पार्ट रहता है General English रहता है Regerning और है mathematics दोस्तो इन जो computer awareness इसमें बहुत 20 mark maximum होता है दोस्तो इंग्लिस में भी 10 मार्क और जेनरल एबिलिटी में 20 मार्क ऐसे करके और मैक्सिमम दोस्तों मैथेमेटिक्स का पार्ट में आता है मैथेमेटिक्स जरूर अच्छा तरह से प्रिप्यार किजिए अगर MCA एंटर्स आपको क्वालिफाय करना है दोस्तों थैंक्यू बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप बहुत जल्दी हम MCA और MSC Computer Science का question paper discussion करेंगे next video में दोस्तों थैंक्यू जरूर subscribe कीजिए दोस्तों और notification बटम जरूर क्लिक कीजिए नया नया वीडियो हम जो भी आपलेट करेंगे आप देख पाएंगे